ये ब्रजेश ठाकुर का बालिका ग्रे है जिसमें केंद्र से लेकर राज्य सरकार तक से फंड आता है ताकि बे सहारों को सहारा मिल सके लेकिन एक छट के सहारे के बदले यहां बच्पन को किस तरह रौंदा जाता है ये खुलासा आज उन बच्चियों के बयानों से होगा जिनके साथ यहां बलातकार हुआ जिन्हें टॉर्चर किया गया ब्रजेश सर अक्सर हमारे साथ गलत काम करते थे बाहर से भी कई लोग आकर गंदा काम करते थे जिसमें एक तोंद वाले नेता जी और मूच वाले अंकल तो अक्सर आते थे मना करने पर ब्रजेश सर हमें हंटर से मारते थे हमारे खाने में नीन की गोलिया मिला दी जाती थी नीन आने के बाद हमारे साथ गलत काम किया जाता था इस बात की जानकारी वहां के सभी स्टाप को थी मगर कोई कुछ नहीं बोलता था सब ही मिले हुए थे जब हम सो कर उठते थे तो हमारे बदन में बहुत दर्ध होता था किरन अंटी ब्रजेश सर के कमरे में जाकर सोने के लिए बोलती थी और किसी बाहरी शक्स के मिलने आने की बात कहती थी कमरे में जाकर हमें नींद आ जाती थी और सुभा उठने पर हमारे कपड़े जमीन पर पड़े होते थे और पेट में बहुत दर्ध होता था अगर कोई लड़की भागने की कोशिश करती थी तो ब्रजेश सर लड़कियों को बहुत पीटते थे ब्रजेश सर बहुत बुरे आदमी थे हमें वो गलत जगहों पर पैरों से मारते थे नोच नोच कर जखम कर देते थे एक लड़की के तो पेट में बच्चा था तो ब्रजेश सर ने उसके पेट के नीचे मारा पता नहीं शायद बच्चा मर गया होगा ब्रजेश के इन काले कारनामों को अंजाम देने में यूं तो उसका तमाम स्टाफ साथ देता था मगर किरन नाम की महिला जो इस बाली का ग्रे में हेलपर का काम करती थी वो ब्रजेश की इन दरिंदगियों में बराबर की भागिदार थी क्योंकि ज्यादतर बच्चियों ने बताया कि उन्हें ब्रजेश सर से ज्यादतों किरन अंटी ही टॉर्चर करती थी किरन अंटी हमें निर्वस्त्र होकर सोने के लिए कहती थी और रात में दूसरे कमरे में ले जाकर गलत काम करवाती थी मना करने पर हमारे साथ मार पीट करती थी इसलिए जादतर लड़किया मार खाने के डर से चुप रहा करती थी खाना मांगने पर किरन आंटी बच्चियों की पीट पर या तो गर्म पानी डाल देती थी या गर्म छोलनी से मारती थी गलत जगोह पर मारती और गालिया देने लगती थी किरन आंटी सिर्फ हमसे ही गंदा काम नहीं करवाती थी बल्कि खुद भी करती थी किरन आंटी अक्सर हमें गलत तरीके से छुआ करती थी मामले का खुलासा होने के बाद जांच में ये भी सामने आया है कि इस बाली का ग्रिह में एक कमरा था जिसका इस्तेमाल ऑपरेशन थीयेटर के तौर पर किया जाता था जिसमें उन लड़कियों का गर्भपाद कराया जाता था जिनका इस पाप ग्रिह में शारीरिक शोशन होता था शारीरिक शोशन के बाद अगर बच्चियां गरवती हो जाती तो उनका जबरन इसी ओपरेशन थेटर में गरपाद करा दिया जाता था